हाई फ्रेंद्स, वेलकम तो या चैनल, DIY, होम एंड लिविंग आज की हमारी वीडियो में हम एजी एंड क्विक पनीर तिक का पिजा बनाना सिखेंगे वो भी राइस कुकर में जी हाँ, चलिए शुरू करते हैं हम पहले पनीर को मारिनेट करेंगे आदा कप दही लीजिए, that should be hung curd इसमें हम दो टी स्पून अद्रक लसन का पेस दालेंगे हमारे चैनल में आप DIY, होम और्गनाजेशन, होम डेकॉर, मिनिचर मेकिंग, रेसिपीज और बहुत कुछ सीख सकते हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे and don't forget to hit the bell icon to be updated with our latest videos अब हम इसमें मिलाएंगे एक टी स्पून कश्मीरी चिली पेस्ट मैं आप कश्मीरी चिली पाउडर भी यूज कर सकते हैं मैंने कश्मीरी मिर्च को भीगा कर अच्छे से पेस्ट बना लिया हैं नमक स्वाद अनुसार गरम मसाला आदा टी स्पून धन्या पाउडर एक टी स्पून अब हम इसमें पनीर के क्यूब्स मिक्स करेंगे ये होम मीट पनीर है लगता है ना बाजार से लिए जैसा बहुत ही जल्द मैं इसका बनाने का तरीखा भी अपलोड करने वाली हूँ अब एक कड़ाई में तीन टी स्पून ओयल डाल कर इस मारिनेट पनीर को हम स्टो पर पकाएंगे धीमी आज पर जब तक की ओयल सेप्रेट ना हो जाए इसे धीमी आज पर पकाएं हाई फ्लेम ना करें इसमें अब एक टी स्पून चाट मसाला पाउडर मिला लीजिए जैसे ही तेल अलग दिखने लगता है स्टो आफ कर लीजिए छोटी छोटी तुकडों में दो शिमला मिर्च, दो टमाटर और एक मीडियम साइज ओनिन काट लीजिए और मोजारेला चीज को भी कदुकस्त करके रख लीजिए मैं इसके साथ बाजार से बना हुआ पिजा सॉस यूज़ कर रही हूँ इस पिजा बेस पर अब हम पिजा सॉस अच्छे से लगा लेंगे इस पर हम टॉपिंग डाल लेंगे डिपेंडिंग ओन यूर लाइक्स तहले मैंने कैप्सिकम डाला है इसके बाद टमाटर डाल लेजिए अब प्यास डाल लेजिए इस पर मैं अपना बना हुआ पनीर टिक का अच्छे से डाल रही हूँ और लास्ट बट नॉट दे लीस्ट मॉजरेला चीज वो मुझे जादा क्वाइंटिटी में अच्छा नहीं लगता इसलिए मैंने थोड़ा ही डाला है आप अपनी पसंद के अनुसार टॉपिंग्स डाल सकते हैं जादा या कम अब पिज़ा को राइस कुकर में रखकर लिड मूझ कर उसे अन कर दीजिए राइस कुकर क्लोज हुआ और मैंने फिर से उसका स्विच लगाया इस तरह हमारा पिज़ा दस मिनिट में बन गया देखिए है ना ये रेस्टोरेंट स्टाइल सर्व करते वक्त आप इस पर टुमेटो सॉस डाल सकते हैं अगर आपको ये हमारी पनीरतिका पिज़ा रेसिपी अच्छी लगी तो जल्दी से हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिए इसे जरूर ट्राइ कीजे आपके बच्चे बहुत पसंद करेंगे